आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप का कोड रिसीव नहीं हो रहा है या फिर ओटीपी रिसीव नहीं होता है, सिक्स डिजिट का ओटीपी नहीं आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम अपने फ़ोन में ठीक कैसे करें। तो इसके लिए आप व्हाट्सएप से बाहर आइए। अब उसके बाद आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग में आने के बाद नीचे आ जाइए और नीचे आने पर आएगा ये ऐप्स, तो ऐप्स पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर ये मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है। तो ये हमारे फ़ोन में जैसे कि मैनेज ऐप्स के नाम से आ रहा है, तो इस पर क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। अब इसे ओपन करने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आप नीचे आ जाइए। नीचे आने पर आएगा कुछ इस तरीके से व्हाट्सएप। तो ये जो व्हाट्सएप आएगा यहाँ पे आप व्हाट्सएप पे क्लिक करिए और क्लिक करके ऐसा पेज आएगा। तो अब इसके बाद आएगा नीचे ये फोर्स स्टॉप, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ओके पे क्लिक करिए। ऊपर आएगा ये स्टोरेज या फिर आपके किसी किसी फ़ोन में स्टोरेज यूसेज आएगा, तो इस पर क्लिक करिए। नीचे क्लियर डेटा पे क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा करिए। उसके बाद ओके करिए। तो ये करने से कोई आपके फ़ोन से डेटा या फिर कुछ डिलीट नहीं होता है। तो ये करने के बाद बैक आइए। अब बैक आने के बाद ऊपर की तरफ आइए। ऊपर आपको मिलेगा ये मैसेजेस या फिर आपके फ़ोन का मैसेज ऐप। तो मैसेजेस या फिर मैसेजिंग नाम से आपके फ़ोन में आएगा, तो इस पर क्लिक करिए। सेम नीचे ये जो फोर्स स्टॉप आएगा इस पर क्लिक करिए, ओके करिए। ऊपर स्टोरेज आएगा, इस पर क्लिक करिए। नीचे क्लियर डेटा पे क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा करिए। उसके बाद नीचे ओके पे क्लिक करिए। तो ये करने से भी कोई आपका डेटा या फिर कोई मैसेज डिलीट नहीं होता है। तो ये सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद यहाँ से बाहर आ जाइए। उसके बाद अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करिए, ऊपर सर्च बार पे क्लिक करिए, व्हाट्सएप सर्च करिए और उसके बाद अब चेक करिए अगर व्हाट्सएप में यहाँ पे कोई अपडेट आया है तो इसे अपडेट करिए और अगर नहीं आया है तो यहाँ से बाहर आ जाइए। उसके बाद अपने फ़ोन को बंद करके चालू करिए या फिर अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए और ये सारी सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद अब चेक करिए व्हाट्सएप का ओटीपी आ रहा है। तो जैसे कि ये हमने अपना नंबर एंटर किया तो यहाँ पे देख सकते हैं व्हाट्सएप का ओटीपी हमारे फ़ोन में आ गया है और ये वेरीफाई हो गया है। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।